नमस्कार दोस्तों पाथ फाइंडर ऑनलाइन स्पेशल क्लासेज में मैं दिवाकर गुप्ता एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूँ। सामान्य हिंदी एवं व्याकरण की 26वीं सीरीज है ये, और इसमें अभी रिसेंटली जो है दो दिन पहले मैंने विलोम एवं विपरीतार्थक शब्दों शुरू किए गए थे, जो समीक्षा अधिकारी में जिसके 10 क्वेश्चन आते हैं। इसके अलावा UPPCS pre mains, UPPSC lower subordinate pre mains और UPPSC के जितने भी एग्ज़ाम्स होते हैं, उसके अलावा और भी जितने भी वन डे एग्ज़ाम होते हैं, चाहे वो एसएससी हो, चाहे वो रेलवे का कोई एग्ज़ाम हो, पुलिस से रिलेटेड एग्ज़ाम हो, सभी में विलोम शब्द ज़रूर पूछे जाते हैं। इसलिए विलोम शब्द का इम्पोर्टेंस जो है हिंदी व्याकरण में बहुत ही ज़्यादा है। और कल तक हमने देखा था कि विलोम शब्दों की रचना कैसे कैसे होती है, उपसर्ग के द्वारा, प्रत्यय के द्वारा, लिंग परिवर्तन के द्वारा, युग्म शब्दों के द्वारा, तो उनके एग्जाम्पल्स भी देखे थे। आज हम डायरेक्टली देखेंगे कि समीक्षा अधिकारी और समीक्षा सहायक समीक्षा अधिकारी के जो पेपर होते हैं लोक सेवा आयोग के, उनमें से सीधे सीधे जो क्वेश्चंस आए हैं उनको उसी फॉर्म में देख के सॉल्व करेंगे, जिससे हमारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तैयार हो जाएं। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से आप जानते हैं कि रिपीटेशन की बहुत ज़्यादा संभावनाएं बनी रहती हैं। इनफैक्ट अभी तक तो 40 से 50 परसेंट क्वेश्चन हर साल रिपीट होते रहे हैं, जो कि ट्रेंड कम हो रहा है, लेकिन अभी भी उसकी संभावनाएँ पूरी बनी रहती हैं कि कब कौन सा क्वेश्चन रिपीट हो जाए। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं UPPCS RO ARO 2014 का पेपर, जिसमें पहला क्वेश्चन है कि जंगम का विलोम क्या होता है। तो जंगम का विलोम स्थावर होता है। फिर सृष्टि का विलोम शब्द जो है, सृष्टि का प्रलय होता है। सृष्टि का मतलब होता है रचना करना, प्रलय का मतलब नष्ट करना। इस प्रकार सृष्टि का प्रलय होता है। इप्सित का विलोम अनिप्सित होता है। यहाँ पर क्या हुआ, अन प्रत्यय लग गया, जैसा कि मैंने कल के वीडियो में बताया था कि अन प्रत्यय लग गया इप्सित में, तो अनिप्सित हो गया ये। साहचर्य, साहचर्य आप जानते हैं कि साथ साथ रहना या साथ रहने को कहते हैं, उसका तो इसका जो है अलगाव हो जाएगा। असहयोग का तो सहयोग हो जाएगा, आप समझ ही रहे हैं इसको, आसान है, केवल आ हटाना इसमें से उपसर्ग। इसी तरह से वैमनस्य, तो वैमनस्य मतलब होता है द्वेष, आपस में झगड़ा झंझट, तो वैमनस्य का प्रेम हो जाएगा, प्यार हो जाएगा इसका। विराट, विराट का अर्थ होता है बहुत ही बड़ा, कोई चीज़ बहुत ही बड़ी हो, बिग, तो उसका जो है क्षुद्र यानी छोटा।
इस तरह से अगर बृहत की बात करें तो दीर्घ, छोटापन की बात करें तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा? बड़ापन। तो ये इस तरह से हो गया। फिर स्पृश्य का विलोम शब्द क्या है? अस्पृश्य। यहाँ पर देखिए सभी में अस्पृश्य तीन तरह से लिखा हुआ है, लेकिन हमको इसकी स्पेलिंग पर ध्यान देना है। तो अस्पृश्य में यहाँ पर जो है सा जो है ये वाला लगता है, ये आपको ध्यान रखना है, क्योंकि वा, वाक्य एवं वर्तनी शुद्ध का जब चैप्टर वो आएगा, क्वेश्चंस आएँगे, तो उसमें भी इस तरह के बहुत सारे और सा के आधार पर बहुत सारी गड़बड़ियाँ होती हैं शब्दों में, तो शाह का विशेष ध्यान रखना है। फिर आज्ञ का विलोम क्या होता है? विज्ञ होता है। आज्ञ का विलोम विज्ञ होता है। और आज्ञ का इसके अलावा जो है एक और विलोम शब्द होता है जो प्रायः पूछा वो है प्रज्ञ। तो जो प्रज्ञ शब्द है वो भी आज्ञ का ही विलोम शब्द होता है, प्रज्ञ, इस तरह से इसको लिखा जाएगा। तो चाहे विज्ञ हो या प्रज्ञ हो, जो भी ऑप्शन में होगा वो आज्ञ का विलोम हो जाएगा। गौरव का लाघव, वहीं पर अगर दीर्घतम होता तो लघुतम इसका हो जाएगा, दीर्घतम का लघुत्व, दीर्घत्व। हमने, मैंने आपको बताया था बार बार कि जो है जो भी हमको वो विलोम बताना होता है उसको सजातीय श्रेणी में बताना। लघुता तो इसका गुरुता, और अगर आप गुरु, गुरु का मतलब होता है बड़ापन, मतलब यहाँ गौरव, गौरव मतलब ऐसी बात जो गौरवशाली हो, मतलब बड़ी बात होती है, तो लाघव मतलब जो आपके, आपके मान को कम करती है वो लाघव होता है। फिर बहिरंग मतलब बाह्य स्थित कोई चीज हो तो अंतरंग, उसका अंत, अं, आंतरिक या अंतरंग हो जाएगा। फिर ग्रस्त का विलोम मुक्त होगा। ग्रस्त मतलब होता है जैसे कहते हैं रोगग्रस्त, यानी मैं रोग से ग्रस्त हूँ, यानी रोग से लिप्त हूँ। और वहीं पर अगर हम कहेंगे रोग मुक्त, यानी रोग से मुक्त, तो इसका मुक्त हो जाएगा। फिर हम नेक्स्ट पेपर लेते हैं, 2013 का है तिमिर। तिमिर का मतलब होता है, अगर आप पर्यायवाची जानते हैं तो अंधकार होता है, तिमिर का अर्थ होता है अंधकार। तो इसका जो विलोम शब्द होगा वो आलोक हो जाएगा। बाकी जैसे रंगहीन है तो इसका क्या हो जाएगा? रंगीन, रंग, रंगीन का रंगहीन, ये इस तरह से हो जाएगा। फिर प्रत्यक्ष का विलोम परोक्ष, और परोक्ष का अगर विलोम पूछा होता तो अपरोक्ष भी कह सकते हैं, प्रत्यक्ष तो होगा ही विलोम, लेकिन अपरोक्ष भी हो जाएगा। सामान्य का सामान्य का मतलब साधारण तो सामान्य का जो है विशिष्ट, जैसे ये सामान्य जन है, विशिष्ट जन है तो उसमें विशिष्ट मतलब स्पेशल, सामान्य मतलब जनरल। तो अमर का यानी जो कभी मरता ना हो तो मर्त्य जो मरने योग्य हो। बाकी मृतक का जो है जीवित हो जाएगा, मरण का जीवन हो जाएगा, मृत्यु का जो है जीवन हो जाएगा। तो इस तरह से मर्त्य जो है ये अमर का विलोम हो जाएगा। उपकार का तिरस्कार, उपकार का विलोम किसी पर उपकार करना या, या किसी का तिरस्कार करना। आविर्भाव का तिरोभाव हो जाएगा। उक्त, उक्त मतलब जो चीज ऊपर लिखी हो या ऊपरी चीज, तो उप, उक्त का जो है अनुयुक्त, अनुक्त जो उक्त नहीं हो यानी जो ऊपर नहीं हो। निर्दय मतलब जिसके हृदय में दया ना हो, तो सदय जो दयावान हो। उन्मीलन, उन्मीलन का निमीलन होता है विलोम शब्द। उत्कर्ष का अपकर्ष, उत्कर्ष का मतलब होता है उत्थान, उत्थान करना, अपकर्ष का मतलब जो है गिरावट या अपकर्ष, ये इसका शाब्दिक अर्थ हो गया। फिर अथ, जैसे कहते हैं अथ, अथ श्री रामायण कथा, तो अथ मतलब प्रारंभ करना, किसी भी चीज का प्रारंभ करना अथ, अथ उसके लिए लगाया जाता है। एक संस्कृत भाषा का जो है शब्द है, या इसको आप समझ लीजिए कि ये तत्सम शब्द है। तो प्रारंभ करने के लिए अथ, और इति का मतलब समाप्त करना। हालाँकि यहाँ समाप्त दिया हुआ है, खत्म भी दिया हुआ है, पूर्ण भी दिया हुआ है, एक देखा जाए तो ये तीनों चीज़ इसकी विलोम हो सकती हैं, लेकिन हमेशा जिस शैली में शब्द पूछा गया है ठीक उसी सजाती शैली में उसका उत्तर दिया जाना चाहिए। तो अथ का इति होगा। फिर अभिज्ञ का अज्ञ, अभिज्ञ का मतलब जिसको ज्ञान न हो, अज्ञ का मतलब जिसको ज्ञान हो। फिर कृतज्ञ का विलोम कृतघ्न, संकीर्ण का विस्तीर्ण, संकीर्ण का मतलब जो है जो एक संकुचित दायरे में कोई चीज हो, विस्तीर्ण का मतलब जिसका विस्तार हो गया हो।
और जैसे संकीर्ण यहाँ पर संक्षेप दिया हुआ है तो संकीर्ण और संक्षेप जो है पर्यायवाची शब्द हो गए। अनुरक्ति का विरक्ति, अनुरक्ति का मतलब किसी चीज़ के प्रति प्रेम रखना, विरक्ति का मतलब उस चीज़ से विरक्त हो जाना, उस चीज़ से कोई भी प्रेम ना रखना। सापेक्ष का निरपेक्ष, विग्रह का संधि संधि विग्रह आप जानते ही हैं तो आपने ये सुना ही होगा कि दो किसी चीज़ का मिलन जो है, किसी चीज़ का योग जो है संधि कहलाता है और किसी चीज़ को बीच से तोड़ना जो है विग्रह कहलाता है। तो संधि विग्रह ये एक तरह से युग में युग में शब्द भी लिखे जाते हैं। तो विग्रह का संधि हो जाएगा। निम्न में से कौन सा विलोम युग्म, मतलब ये सारे विलोम के युग्म दिए, कौन सा त्रुटिपूर्ण है? तो अपेक्षा का उपेक्षा होता है, बिल्कुल सही दिया हुआ है। अग्रज मतलब बड़ा भाई, अनुज मतलब छोटा भाई, ये भी बिल्कुल सही दिया हुआ है। आदान लेना देना यानी आदान प्रदान भी सही है। उन्नत और अवनत, उन्नत मतलब ऊपर की ओर बढ़ना मतलब उत्कर्ष की ओर बढ़ना, अवनत मतलब नीचे। तो इसका मतलब जो है उन्नत और अवनत, ये वाला जो है विलोम, ये उन्नत और अवगत, या सॉरी अवगत लिखा है। अवगत दूसरी चीज होती है, किसी को अवगत कराना या बताना, तो यहाँ पर ये इसका विलोम नहीं है। उन्नत का अगर यहाँ अवनत लिखा होता, अवनत, तो ये इसका सही उत्तर हो जाता है। यथार्थ मतलब वास्तविक, और उसका उल्टा हो जाएगा कृत्रिम। साधु का विलोम असाधु, जो साधु ना हो। फिर आहूत का अनाहूत होता है विलोम। आहूत मतलब जिसको बुलाया गया हो, जो आहूत किया गया है, और अनाहूत जिसको ना बुलाया जाए। अथक का अथ का इति, अभी ये पीछे भी रिपीट हुआ आया था क्वेश्चन, मतलब अथ का, का मतलब होता है किसी चीज का प्रारंभ करना, इति का मतलब समापन करना। वादी का प्रतिवादी, वादी वो होता है जो वाद लाता है, और प्रतिवादी कौन होता है जो वाद का विरोध करता है, तो वादी का प्रतिवादी हो जाएगा। अवर का प्रवर, अवर आप जानते हैं जैसे कि ये जो पीसीएस होता है उसको अपर पीसीएस भी हम लोग कहते हैं, तो अपर ही, अपर का ही जो है, जो हिंदी अर्थ होता है वो अवर होता है। और Lower subordinate जैसे हम कहते हैं तो वो लोअर का अर्थ होता है यहाँ पर प्रवर, प्रवर या अधीनस्थ। फिर जटिल का सहज हो जाएगा, जटिल मतलब कठिन या टफ शब्द होता है, तो उसका जो है सरल हो जाएगा। विलोम की दृष्टि से एक युग्म कौन सा अशुद्ध है? तो हमको देखना आयात का निर्यात होता है। आयात मतलब कहीं पर कहीं से कुछ मंगाना, निर्यात मतलब वहाँ भेजना, बाहर भेजना, व्यापार के सेंस में। दृश्य का जो देखने वाला हो, अदृश्य मतलब जो देखने योग्य ना हो। प्रत्यक्ष और परोक्ष ये दूसरे के विलोम है। यहाँ पर आमिष और सामिष ये दोनों का ही विलोम क्या होता है? निरामिष। और आमिष सामिष क्या है? आपस में जो है पर्यायवाची शब्द है। उत्कर्ष का अपकर्ष, अंतर्मुखी का बहिर्मुखी, सीधा सीधा। अतिवृष्टि का अनावृष्टि, मतलब वर्षा बहुत अधिक होना और वर्षा बहुत ही कम होना। संयोग का वियोग, संयोग का मतलब कहीं कोई मिलन होना किसी चीज का, और वियोग मतलब उसका अलग अलग हो जाना। फिर राजा का रंक हो जाएगा। राजा मतलब राजा मतलब जो राज करता है, जो मतलब एक धनी व्यक्ति है। रंक मतलब एक गरीब व्यक्ति जो है। आकाश का पाताल हो जाएगा। सगुण मतलब जो गुण के गुणवान हो तो निर्गुण जिसमें कोई गुण ना हो। अपसगुन का शकुन हो जाएगा। संयोग वही फिर रिपीट हुआ ये, संयोग का वियोग मतलब मिलना बिछुड़ना। फिर कौन सा युग्म त्रुटिपूर्ण है? अनुग्रह और आग्रह। देखिए अनुग्रह मतलब किसी से रिक्वेस्ट करना, आग्रह मतलब भी रिक्वेस्ट करना, तो दोनों एक ही चीजें हैं। यानी ये विलोम शब्द नहीं रखे, ये पर्यायवाची शब्द या एक समानार्थी शब्दों का युग्म है। अनंत का शांत, जड़ का चेतन, आकृष्ट का विकृष्ट, ये तीनों जो है विलोम युग्म है। फिर इसी प्रकार से ऋजु का वक्र, ऋजु मतलब एक सीधी रेखा, वक्र मतलब वक्राकार, तो ये ऋजु वक्र का ये मतलब हुआ रेखा और इन सब चीजों के लिए प्रयोग किया जाता है, तो यहाँ पर ये वक्र सही है। आकलन का विकलन, आकलन करना मतलब एस्टिमेट निकालना, विकलन मतलब उसका। फिर इसके बाद जो है कौन सा विलोम युग्म त्रुटिपूर्ण है, तो क्षर का अक्षर हो गया, बिल्कुल सही युग्म दिया हुआ है। समास का व्यास बिल्कुल ठीक है। स्वल्पायु चिरायु मतलब जिसकी आयु कम हो, और लंबी आयु जिसकी चिरायु मतलब लंबी आयु। आहार और विहार इनमें कोई आपस में संबंध नहीं है। आहार का मतलब भोजन होता है, विहार का मतलब रहने का स्थान होता है, तो इसलिए ये कोई विलोम युग्म नहीं हुआ, आता यही त्रुटिपूर्ण है।
फिर हम देखते हैं कौन सा विलोम युग्म टुटपूर्ण है। तो आमिष सामिष, ये तो पुराने वाला अभी क्वेश्चन आया था, रिपीट हुआ है, दोनों ही एक ही शब्द हैं, इनका जो है निरामिष होता है। आधार आधेय, विनत उद्दत विपत्ति संपत्ति बिल्कुल सही है, तीनों जो है ये विलोम के ही युग्म है। अलभ्य, अलभ्य का लभ्य, गौरव का लाघव, अनभिज्ञ का फिर आ गया अभिज्ञ, गमन का आगमन, गमन मतलब जाना, आगमन मतलब आना। निम्नलिखित में कौन सा युग्म शुद्ध नहीं है? तो नूतन सनातन, इसमें देखिए नूतन मतलब नया और सनातन मतलब बहुत ही समय पुराना, तो ये इसका विलोम नहीं हुआ। और आयात निर्यात पाप पुण्य बुद्ध बद्ध मुक्त ये जो है विलोम युग्म हुए। निर्भीक का विलोम नहीं है, इसमें नहीं, किसी भी शब्द में नहीं हो तो उस पर विशेष ध्यान दीजिएगा, क्योंकि हम लोगों से एग्जाम में ये बहुत बड़ी गलती हो जाती है कि हम लोग जल्दबाजी में नहीं वाला वर्ड ही नहीं पढ़ते हैं। तो निर्भीक का विलोम, निर्भीक मतलब होता है जो जो निडर हो, तो निर्भीक का साहसी हो जाएगा। विलोम शब्द नहीं है तो इसमें साहसी नहीं है निर्भीक का और कायर नहीं है। और विलोम है निर्भीक का साहसिक और कातर। मैंने इस प्रश्न में अभी एक पाउस लेकर जो है इसको थोड़ा मैंने चेक किया, क्योंकि मुझे इस पर डाउट हो रहा था, तो मेरा डाउट सही निकला। इसमें दरअसल ये प्रश्न का उत्तर यहाँ पर गलत दिया हुआ पूरी तरह से, क्योंकि निर्भीक का विलोम ना तो साहसी होगा ना साहसिक होगा, बाकी कातर और कायर दोनों विलोम होंगे, तो इसमें ए और बी ये आंसर दिया होना चाहिए, जबकि यहाँ पर का और घा दिया हुआ, ये इनकी मिस्टेक है। तो साहसी और साहसिक जो है निर्भीक का विलोम नहीं है, जबकि ये इसके समानार्थी शब्द हैं। श्री गणेश का इतिश्री, श्री गणेश का मतलब होता है किसी भी कार्य की शुरुआत करना, इतिश्री मतलब खत्म करना। निंदा करना, स्तुति करना, उसका उल्टा हो जाएगा। मधुर का कटु, मधुर मतलब मीठा, कटु मतलब कड़ुआ। फिर मौन शब्द का मुखर, मौन, मौन मतलब जो है शांत रहने वाला, मुखर मतलब मुखरता मतलब जो बोलता हो, सामने आके बात करता हो। निर्दय का सदय, तिमिर का आलोक, तीक्ष्ण का मंद, तीक्ष्ण मतलब तीखा, मंद मतलब धीमा। तो कृत्रिम का प्राकृतिक, कोई भी कृत्रिम का प्राकृतिक, उदात्त का अनुदात्त, यहाँ पे अन प्रत्यय लग गया, सॉरी अन उपसर्ग लग गया, तो उदात्त से अनुदात्त बन गया। उदार का अनुदार, शुक्ल का कृष्ण, जैसे कहा जाता है शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष, तो शुक्ल का कृष्ण हो जाएगा। और प्रस्थान का आगमन, जाना आना। फिर अनुरक्त का विरक्त, अर्जन का व्ययन, कथित का अकथित, प्रच्छन्न का प्रतिपन्न, प्रभावी का विलोम नहीं है, यहाँ पर नहीं शब्द है इसलिए हमको सचेत हो जाना चाहिए। प्रभावी का विलोम नहीं है, अप्रभावी है, निष्प्रभावी भी है, प्रभाव शून्य भी है, तो तीनों जो है प्रभावी के विलोम है। और अप्रयुक्त मतलब जिसका प्रयोग नहीं हुआ हो, तो इसका विलोम क्या हो जाएगा, प्रयुक्त। पाश्चात का पौरसत्य, पाश्चात मतलब जो पश्चिमी, पौरसत्य मतलब पूर्वी। अनुग्रह शब्द का विलोम है विग्रह। अश्लील का श्लील होता है, ये मैंने कल भी बताया था। आवेशित का अनावेशित। तो इस प्रकार जो है RO/ARO और उसके अलावा R I, S D I, इन सब पेपरों में जितने भी शब्द और विलोम से संबंधित वैकल्पिक प्रश्न आए थे वो मैंने सारे आज के सीरीज में ख़त्म किए हैं। कल हम UPPCS Lower subordinate मतलब आयोग के जो अन्य एग्ज़ाम होते हैं उनमें PCS Mains, PCS Pre, lower pre, lower Mains, जितने भी क्वेश्चन उनमें से पूछे गए हैं उनको हम इसी तरह से उनको भी देखेंगे, जिससे हमारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एक बार पूरी तरह से तैयार हो जाएं तो उनसे कोई भी क्वेश्चन अगर रिपीट होता है तो आपको आपके मार्क्स अच्छे रहने की संभावना बढ़ जाएगी। तो आज का वीडियो यहीं पर समाप्त करता हूं और आपसे अनुरोध है कि अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें और आप इसका लिंक कॉपी करके अपने दोस्तों के बीच शेयर कर सकते हैं व्हाट्सएप के माध्यम से, फेसबुक के माध्यम से, मैसेंजर के माध्यम से। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। कमेंट में अपनी राय दे दी ज़रूर दीजिएगा और कहीं पर कोई कन्फ्यूजन हो तो आप बेहिचक पूछिए, क्योंकि हो सकता है कहीं मुझसे भी गलती हो जाए तो आप उसको बताइए ज़रूर, क्योंकि जितना इंसान अपनी गलतियां जानता है, अपनी गलतियों से सीखता है, वो उतना ही परफेक्ट होता है। तो नमस्कार दोस्तों, मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।